अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। Welcome back to my channel, welcome back to another vlog. तो आज का व्लॉग कर रही हूँ जी सुबह के टाइम से स्टार्ट, और अभी जो है तकरीबन 10-11 बजे का टाइम था और मैंने पानी रखा था कि चलो इरा को जो है वो मैं नहला देती हूँ, और पानी गर्म था तो फिर इस तरह मैंने शॉवर का जो था ना एरिया जो है वो बंद कर दिया था ताकि हवा थोड़ी कम आए। अच्छा, मुझे आप लोग बताएं कि ये जो दीवारों पे वाइट निशान है ना, मेरी एक दीवार पे है, बाकी दीवार कहीं पे भी नहीं है, तो इन वाइट निशान को मैं किस तरह ख़त्म करूं? मैंने तेज़ाब भी लगा के देख लिया है, मैंने हर पिक भी लगा के देख देख लिया है, टाइल क्लीनर भी लगा के देख लिया, लेकिन ये वाइट जो निशान है ये हट ही नहीं रहे। साबुन के जैसे हो जाते हैं, शैम्पू के होते हैं। तो इसका अगर कोई हल हो और इफ़ेक्टिव हल हो तो मुझे लाजमी बताएगा, मैं भी वो कर लूँगी। तो वॉशरूम में मैं रेडी कर रही थी और मैंने बाकी का सामान भी निकाल के रख लिया। इरा को जैसे मैं शॉवर दे के फ्री हुई, मैं ख़ुद भी तैयार हो गई क्योंकि हसीब ने कहा था मैं आऊँगा तो हम लोग जाएंगे। तो जी हम लोग जा रहे हैं मेरा शुगर का टेस्ट करवाने के लिए, क्योंकि डॉक्टर ने मुझे कहा था कि आप शुगर का टेस्ट करवा लें जीसीटी, क्योंकि मेरा ना यकदम बैठे बैठे गला इतना ज़्यादा खुश्क हो जाता है ना जिसके अंदर मतलब मैं पाँच छः भी पानी की बोतलें क्यों ना पी लूँ ना, फिर भी जो है ना मेरा गला इतना ज़्यादा ड्राई रहता है ना, और प्यास जो है वो ख़त्म ही नहीं होती, और मुझे वॉशरूम भी बहुत ज़्यादा जाना पड़ता है। तो इसलिए फिर मुझे शक हुआ कि ना मुझे शुगर ना हो गई हो, क्योंकि जब मैं एक्सपेक्ट कर रही थी ना मतलब इरा की दफ़ा, तो मेरी शुगर बहुत ज़्यादा हाई हो गई थी आखिरी महीनों में, आखिरी एक दो महीनों में बहुत ज़्यादा हाई हो गई थी, और मेरे पेट का पानी बहुत ज़्यादा हो गया था, शुगर पानी बहुत ज़्यादा ज़्यादा हो गया था शुगर की वजह से। तो उनको ये था कि दोबारा शुगर ना वापस आ गई हो, तो इसलिए उन्होंने कहा कि आप ऐसा करो एहतियातन ना टेस्ट करवा लो, क्योंकि मुझे ख़ुद भी बहुत ज़्यादा फ़ील होता था कि ना मेरा गला बहुत ज़्यादा ड्राई रहता है। रात को मैं पानी की तीन तीन बोतलें पी के सोती हूँ और फिर आपको पता है वॉशरूम में सारा मेरा टाइम गुजरता था। तो इसलिए जी आज हम लोग आए हैं और सैयद क्लिनिक से मैंने जो है सैयद क्लिनिकल लैब से जो है वो मैंने टाइम ले लिया था पहले ही कि जो है यहाँ से टेस्ट मैं करवा लूँगी। तो हम लोग आ गए हैं जी अभी यहाँ, और ये वो वाला टेस्ट होता है जिसमें आपको ग्लूकोज़ पीना होता है और उसके बाद जो है फिर आपको घंटे के बाद जो है आके टेस्ट देना, मतलब दोबारा से जो है वो ब्लड देना होता है, और फिर आपको पता चल जाता है कि मतलब शुगर है या नहीं है। तो जी हम लोग आ गए हैं और उसके बाद हम मैंने उनको कहा था कि मैं ग्लूकोज़ ना वहीं आके पीऊँगी, तो हसीब गए हुए हैं ग्लूकोज़ लेने के लिए और मैं और इरा जो है वो उनका वेट कर रहे हैं। और बहुत साफ़ सुथरी जो है लैब है ये, और बहुत ज़्यादा अच्छा अमला है जो बहावलपुर में रहते हैं उनको मैं बता रही हूँ। तो यहाँ हम लोग इनका वेट कर रहे हैं, तो जैसे ही वो आएंगे उसके बाद जी फिर मैंने पी लिया था ग्लूकोज़, और उसके एक घंटे के बाद जो था मेरा टेस्ट हो गया था, ब्लड टेस्ट हुआ था, और उसके बाद जो है रिपोर्ट जब आएंगी तो इंशाल्लाह वो भी मैं आप लोगों के साथ लाजमी शेयर करूँगी। और उसके बाद मैं ऐसे खड़े खड़े जो है वो अम्मी की तरफ आई थी, और अम्मी वगैरह ने जी घर की जो है वो सेटिंग सारी जो है वो माशाल्लाह चेंज की है। और अब देखें लाउंज कितना ज़्यादा जो है वो प्यारा लग रहा है, और नीचे कारपेट बिछाई है और पैनल लगाया, अभी एलईडी खैर से आनी है तो वो आ जाएगी तो वो भी लग जाएगी, तो लाउंज पूरा जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ मैं आई थी, मैंने कहा चलो थोड़ी देर अम्मी की तरफ से हो लेती हूँ। तो उसके बाद मैं सिस्टर की तरफ आई और ये जी हैं बुक्स, तलहा की बुक्स। तलहा ने माशाल्लाह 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 स्कूल जाना जो है वो स्टार्ट कर दिया है और ये उसकी कुछ बुक्स हैं। और माशाल्लाह बच्चे देखते देखते कितनी जल्दी बड़े हो जाते हैं। हमारे लिए तो तलहा अभी भी बहुत ज़्यादा छोटा है। तो तलहा को हमने आर्मी पब्लिक स्कूल में करवाया, जो जूनियर इनकी ब्रांच है, तो वहाँ करवाया है माशाल्लाह से। और बस ये कहूँगी कि अल्लाह ताला हर बच्चे के नसीब बहुत अच्छे करे और हर माँ को ये दिन दिखाए कि बच्चे खैर से स्कूल जाएँ। तो मैं देख रही थी, हमें बड़ा शौक़ होता था जब बच्चों की इस तरह की चीज़ें आती थी, अपनी जब चीज़ें आती थी तो मैं बड़े शौक़ से देख रही थी, अच्छा क्या क्या टीचर ने कहा है लाने को। तो सिस्टर मुझे सब कुछ दिखा रही थी और तलहा माशाल्लाह बहुत ज़्यादा एक्साइटेड था। अच्छा कुछ बच्चे होते हैं जो री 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 करते हैं स्कूल जाते वक्त, लेकिन तलहा माशाल्लाह बिल्कुल भी री री नहीं की इसने और बहुत शौक़ से गया। और उसके बाद बल्कि ख़ुद अपनी मम्मा कहता था मुझे स्कूल भेजो, मैं बोर हो रहा हूँ, तो इसलिए इसकी मम्मा ने इसको जो है वो स्कूल दाखिल करवा दिया है। और मैं बहुत ज़्यादा खुश थी, लेकिन डरी भी हुई थी कि अभी छोटा बच्चा है, इसकी मम्मा ख़ुद बहुत ज़्यादा डरी हुई थी, लेकिन ज़ाहिर बात है एक दिन तो बच्चों ने स्कूल जाना होता है। और माशाल्लाह साढ़े तीन साल का है, तो बिल्कुल जो है वो जो बिल्कुल है ना ठीक उम्र है ये स्कूल जाने की। उसके बाद जी हम लोग आ गए थे घर, और जब घर आए तो हसीब ने मुझे कहा कि ऐसा करो, मैंने कहा हसीब हम ना सब्ज़ियाँ लेके जाते हैं। तो हसीब ने कहा ठीक है, तो क्या बनाओगी? मैंने कहा मैं चाइनीज़ राइस बना लेती हूँ और साथ में Manchurian बना लेती हूँ। तो हसीब ने कहा कि अभी तुम <laughs> ब्लड दे के आई हो और शुगर का टेस्ट हुआ है तुम्हारा, तुम ऐसा करो एक चीज़ तुम बना लो और एक चीज़ ना आंटी को कह देता हूँ। तो मैंने कहा चलें ठीक है, हालांकि मैं चीज़ें निकाली खड़ी थी। तो यहाँ जी इरा जी कमरे में थी और मैंने कमरे का दरवाज़ा खोल दिया था, क्योंकि जब मैं किचन में काम कर रही होती हूँ ना तो फिर मैं कमरे का दरवाज़ा जो है वो खोल देती हूँ कि चलो ये ना मेरे पास भी फिरती रहेगी और कमरे में भी जो है ना वो चक्कर लगाती रहेगी और पूरे घर में इस तरह जो है वो फिरती रहेगी। माशाल्लाह मेरी प्यारी सी बेटी, बेटियाँ और बेटे वैसे ही बहुत ज़्यादा प्यारे होते हैं। अल्लाह ताला हर बे औलाद जोड़े को औलाद की नेमत से नवाजे, आमीन सुम आमीन। मेरी बेटी के भी और सब बेटियों के नसीब बहुत अच्छे करें, आमीन सुम आमीन। तो यहाँ जी मैं बना रही हूँ चाइनीज़ राइस। अच्छा हुआ ये था कि जो मेरी बड़ी जेठानी है ना वो घर नहीं थी, वो अपनी अम्मी की तरफ गई थी और बच्चे भी अम्मी की तरफ गए थे। तो घर में सिर्फ मैं थी, हसीब थे और आंटी और ज़ोया, साथ में मेरे जो दरमियान वाले जेठ हैं वो और उनकी मिसेस थी, ठीक है। तो मैंने चावल जो है ना दो गिलास जो थे ना वो बॉयल किए थे। तो उसके बाद जो है फिर आंटी को कह दिया हसीब ने कि ऐसा करें कि ना आप ना Manchurian भी बना लें। तो आंटी ने मुझे कहा कि आसमा घर में काफ़ी ज़्यादा लोग हैं खाने वाले, और आंटी की मतलब आदत है वो कभी भी ना इस तरह नहीं करती कि मतलब जो बच्चा घर नहीं होता ना बंदा उसका लाजमी हिस्सा रखती हैं। तो आंटी ने कहा वो बच्चे भी आ जाएंगे, तो ऐसा करो तुम ना राइस दोबारा मतलब ज़्यादा बॉयल कर लो। तो फिर मुझे राइस जो है वो इस तरह दो दफ़ा जो है वो बॉयल करने पड़े थे। एक दफ़ा मैंने पहले दो गिलास किए, उसके बाद दोबारा दो गिलास किए। और गैस जो है आजकल जी चली जाती है तकरीबन साढ़े सात बजे हमारी तरफ तो गैस चली जाती है, सारा दिन नहीं जाती लेकिन साढ़े सात बजे, साढ़े सात बजते हैं और चली जाती है।
तो यहाँ जी पानी दोबारा मैंने रखा है चावल बॉईल करने के लिए और ये वाले जो चावल हैं ये मैंने पहले ही जो है वो बॉईल कर लिए थे, तो ये रखे हुए हैं साइड पे और बाकी जो चावल हैं उनको मैं बॉईल कर रही हूँ और ये मैंने भिगो दिए थे। तो कभी कभी इस तरह होता है कि ऐसी फरमाइश करते हैं कि आज ये चीज़ बनाते हैं। और यहाँ साइड पे जी आंटी जो है, हालांकि मैंने Manchurian बना रही थी लेकिन आंटी ने कहा चलो एक काम मैं कर लेती हूँ, मैं बना लेती हूँ। तो आंटी और जेठानी मिल के बना रही हैं जी यहाँ Manchurian के लिए। आंटी जो है वो चिकन को अभी कट करके रख रही हैं और बहुत मज़े की जी आंटी Manchurian बनाती हैं, मेरी अम्मी को बहुत ज़्यादा पसंद है। और उसके बाद जी मैंने तैयारी शुरू कर दी है चाइनीज़ राइस की। मैंने इसमें जो है एक दो तीन लहसुन लेके ना उसको भी हल्का हल्का सा मतलब काट के ना बिल्कुल बारीक बारीक सा चॉप करके ना वो भी डाल दिया था। हालांकि मैं चाइनीज़ राइस में नहीं डालती, लेकिन इस दफ़ा मैंने थोड़े से जो है वो डिफरेंट बनाए थे कि चलो थोड़ा सा जो है ना वो डिफरेंट हो जाएगा। और बाकी जो है मैंने सब्जियाँ डाल दी हैं। तरीका मेरा जो है ना वो एक ही है, मैं ज़्यादा जो है ना वो हेर फेर नहीं करती, फिर रेसिपी जो है वो ख़राब हो जाती है। और मैंने अंडा भी डाला था और आप यकीन करें इतने मज़े के बने थे ना, सब ने इतने मज़े से खाए और हसीब को इतने ज़्यादा पसंद आए ना। तो यहाँ जी हम सब लोग बैठे हुए हैं लाउंज में और आंटी डाल डाल के दे रही हैं और इरा को भी मैं इस तरह अपने पास जो है वो बिठा लेती होती हूँ कि चलो ये इस तरह कुछ खा लेगी और पास बैठ जाती होती है माशाल्लाह। तो सबको बहुत ज़्यादा अच्छे लगे। सबसे ज़्यादा बात ये थी कि हसीब को बहुत ज़्यादा अच्छे लगे क्योंकि हसीब थोड़े से चूज़ी हैं खाने पीने के मामले में। तो बस जी ये है मेरी प्लेट और मैं अपना खाना एंजॉय करती हूँ और आप लोग ये व्लॉग एंजॉय करें और इंशाअल्लाह आपसे मुलाकात होगी कल वाले व्लॉग में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे इरा और हसीब को अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।